गाइस मुझे एक कमेंट आ रहा था सुदम मेहर, इनका कहना है कि कल new rabbit लाया हूँ तो नॉर्मल गोल होकर बैठा रहता है, कुछ खा पी नहीं रहा है, क्या करूं बताओ प्लीज प्लीज प्लीज। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ कंप्लीटली देखने और जानने वाले हैं कि नया खरगोश लाने पर उसे कैसे मैनेज करना चाहिए और जब खरगोश नया होता है तब उसे क्या क्या प्रॉब्लम होता है और उसे कैसे हमेशा हेल्दी रखना है जिससे उसकी जान वगैरह ना जाए। क्योंकि गाइज आप सभी को तो पता ही है कि खरगोश क्यूट और प्यारा होने के साथ साथ बहुत ही सेंसिटिव, डरपोक और बहुत ही कोमल जानवर भी होता है, अंदर से भी और बाहर से भी, जिसकी देखभाल बहुत ही ईजी और सरल तरीके से करनी पड़ती है, वरना वो अचानक से कब और किस गलती की वजह से मर जाते हैं ये नए Rabbit ऑनर को पता भी नहीं चल पाता है। इसलिए गाइज आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK Pet Rabbit and Animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज आपको तो पता ही है कि मैं सिर्फ खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूँ और आपको हमेशा यहाँ खरगोश के बारे में कुछ ना कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी जो आपको आपके खरगोश को हमेशा हेल्दी और नॉर्मल रखने में काफी हेल्प भी करेगी। तो चलिए गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस नया खरगोश घर पर लाने पर उसे किस तरह से हमें मैनेज करना चाहिए, आइए नंबर वाइज जान लेते हैं। नंबर वन, गाइस जब आप नया खरगोश लाते हैं तब अगर वो कहीं ज़्यादा खरगोशों के बीच से आया होता है, यानी कहने का मतलब है कि वो अगर खरगोशों के झुंड से आया होता है तब वो खुद को नए घर में अकेला महसूस करता है और फिर कहीं एक कोने में डरा डरा सा गोल होकर बैठा रहता है और खाना पीना भी बिल्कुल ना के बराबर करता है। ऐसे में सभी Rabbit लवर भाई बहन जो नए हैं, पहली बार Rabbit घर पर लाए हैं, ये उनकी टोटल जिम्मेदारी है कि वो उसे बहुत ज़्यादा अकेला ना छोड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा उसे टाइम दें, उसे अपने पास रखें, उसे अपने हाथ से उसकी मनपसंद चीज़ें खिलाएं जिससे वो बोर ना हो और डिप्रेशन वगैरह में ना जाए, वरना उसकी जान जाने का खतरा हमेशा बना रहेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका खरगोश क्यों मर गया है। नंबर टू, टार्चर वगैरह भूल कर भी ना करें। गाइज नए Rabbit को कभी भी मारे पीटे या चोट ना पहुंचाएं। गाइज कहने का मतलब है कि जब खरगोश नया होता है और कोई उसे गोद में उठाता है तब वो डर और अनजान होने की वजह से उसे काट सकता है और अगर आप काटने की वजह से गुस्से में आकर उसे मारेंगे, पीटेंगे या चोट पहुंचाएंगे तब वो डर की वजह से डिप्रेशन में जा सकता है और अपनी जान से भी हाथ धो बैठता है। फिर आपके पास पछताने के सिवा कुछ भी नहीं बचेगा। इसलिए आप उसके साथ प्यार से पेश आएं, उससे दोस्ती करने की कोशिश करें और जब वो आप पर ट्रस्ट यानी भरोसा करने लगेगा तब आप उसका रख रखाव आसानी से कर पाएंगे और हमेशा वो आपके साथ मस्ती करेगा। आप उसे गोद में उठाएंगे तो आपको भूल कर भी नहीं काटेगा। नंबर थ्री, डर से बचाना। गाइस नया खरगोश लाने पर आप उसे किसी भी प्रकार से डरने का मौका ना दें, यानी कहने का मतलब है कि जहां उसे रखें वहां किसी भी शिकारी जानवर का आना जाना ना हो, जैसे कुत्ता बिल्ली या फिर कोई भी शिकारी जानवर उस पर झपट्टा मारने, अटैक करने की कोशिश वगैरह ना कर पाए, वरना Rabbit को भले ही कोई चोट चपेट ना लगे पर अंदर से डर जाने की वजह से उसे इजीली हार्ट अटैक वगैरह हो सकता है और वो अचानक से आपके आंखों के सामने ही मर सकता है, जो कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो क्यों मर गया। इसलिए गाइज कहने का मतलब है कि आप खरगोश लाने से पहले उसके सिक्योरिटी का इंतजाम करके रखें, जिससे ऐसी कोई भी समस्या आपके नए Rabbit को फेस ना करना पड़े। नंबर फोर, सही डाइट की जानकारी पहले से ही करके रखना। गाइज, नया खरगोश घर में लाने से पहले ही उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी पहले से ही ज़रूर रखें, जैसे उसे क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए, उसे किस जगह पर रखना है और कैसे उसकी साफ़ सफाई करनी है, उसे नहलाना चाहिए या नहीं, और अगर उसे साफ़ करना ही है तो कैसे नहलाएं यानी कैसे साफ़ करें, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसी तरह की कुछ जानकारी जरूर रखें, वरना लाने के बाद अगर आप उसे बिना जानकारी के कोई भी चीज़ उल्टा सीधा खिला देंगे तब उसको गैस और उसके पेट में मरोड़े वगैरह होने का खतरा बढ़ जाएगा। और गाइज, खरगोश को क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए और क्या क्या चीज़ें नहीं खिलाना पिलाना चाहिए, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और गाइज, वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और Rabbit से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें। तो चलिए गाइज, मिलते हैं खरगोश से संबंधित किसी और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।